अगर आप लोग बिजनेस रन कर रहे हो तो आज मैं यहाँ पर आपको पांच ऐसी डील्स बताऊंगा जो कि आपके बिजनेस की प्रोडक्टिविटी को एटलीस्ट बाय टेन एक्स यहाँ पे इंप्रूव कर सकते हैं। और ये जो डील्स है अभी सिर्फ लिमिटेड पीरियड टाइम के लिए on a lifetime deal available है AppSumo के ऊपर। बिना किसी डिले के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज जिन पांच डील्स के बारे में मैं बात करने वाला हूँ, इसको मैंने परचेस किया around dollar three two six में, और यही अगर मैं इसको बिना डील के थ्रू लेने के लिए जाता तो ये मुझे कॉस्ट करती है अराउंड डॉलर थ्री थाउजेंड की। तो देखते हैं अभी कौन सी डील्स यहाँ पे चल रही है। सबसे पहले यहाँ पे brizy cloud, brizy cloud अभी AppSumo पे चल रहा है जो कि आपको डॉलर फिफ्टी नाइन में मिल जाएगा। ये एक website builder है। इसके मैं प्राइसिंग के बारे में बात करूँ तो जो इसकी यूजुअल प्राइसिंग है वो है हमारी यहाँ पर dollar one thirty two per year की फॉर वन वेबसाइट। भी आपको ये डील पे मिल जाएगा अप्रॉक्स डॉलर फिफ्टी नाइन में फॉर लाइफ टाइम, एक साल की नहीं, एक महीने की नहीं, फॉर लाइफ टाइम है, जिसमें आप लोग पांच वेबसाइट्स यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। इस तरह से यहाँ पर आपको एक इसका इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इसमें एआई website builder भी आता है, जैसे कि ये वाली जो वेबसाइट थी इसमें मैंने एआई website builder का यूज़ किया है। जैसे कि जो ये वाली वेबसाइट है इसमें मैंने एआई बिल्डर का यूज़ किया था। यहाँ पे जो नया मेन्यू है ये मैंने अलग से ऐड किया है, बाकी ये सब एआई का है। This is AI, this is AI, and ये वाला मेन्यू मैंने अलग से ऐड किया था। टेस्टिमोनियल्स वगैरह ये सब एआई के प्रॉम्प्ट से इसने मुझे ऑटोमेटिकली बना के दे दिया है। एआई website builder के लिए just need to select generate with AI and उसके बाद you can enter your prompt, और उसके बाद आपके लिए कुछ इस तरह की वेबसाइट जनरेट करके दे देगा। ये रहा, यहाँ पर आप लोग स्लाइड का नाम डालोगे, उसके बाद you can enter the prompt, basic information डालनी है। और इसमें then इसका जो यूज़र इंटरफेस है वो आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा। They have lots of elements, काफ़ी अच्छे हैं यहाँ पे, काफ़ी आपको ज़्यादा एलिमेंट्स मिल जाते हैं। और इसका जो एक और चीज़ मुझे अच्छी लगी है, जैसे आई गो here, इनका जो ब्लॉक कलेक्शन है it is really good. काफ़ी सारे यहाँ पे डिफरेंट ब्लॉक्स आपको मिल जाते हैं, और ऐसा भी नहीं है कि सब सेम है, सिर्फ कलर वेरिएशन से नहीं, सब अलग अलग है। सबके यहाँ पे आपको different, uh, ideations, different different colour combinations के साथ में डिफरेंट लेआउट्स सब कुछ यहाँ पर अवेलेबल है। और ना कि सिर्फ ब्लॉक कलेक्शन बल्कि जो इनका टेम्पलेट कलेक्शन है वो भी अच्छा है। अगर आपको सीधे स्क्रैच से वेबसाइट बनानी है, सीधे यहाँ पर आप लोग इनके टेम्पलेट यूज़ कर सकते हो। It is good, it looks professional. ऐसा नहीं है कि आप लोगों ने कहीं से भी कुछ भी टेम्पलेट उठा लियो, it looks good enough in my opinion. लेकिन इसमें एक कॉन भी है, वो ये है कि यहाँ पर आपको ई कॉमर्स के लिए ऑप्शन नहीं मिलेंगे। अगर आपको सिंपल वेबसाइट बनानी है, लैंडिंग पेजेस वगैरह बनाने हैं, उसके लिए ठीक है। बेसिक एक एफिलिएट का लैंडिंग पेज भी बना सकते हो, लीड्स भी यहाँ पे कलेक्ट कर पाओगे, that is also possible. But e commerce की यहाँ पे फंक्शनैलिटी नहीं है और इंटीग्रेशंस भी ना के बराबर ही है। सो brizy cloud को you can use if you are creating simple websites, landing pages वगैरह बना रहे हो, क्लाइंट्स के लिए बना रहे हो कि कुछ यूज़र वहाँ से खरीद सके। बेसिक इंफॉर्मेशन डिस्प्ले करनी है, सर्विसेज वेबसाइट्स बनानी है, स्टोर की वेबसाइट बनानी है without any online store capabilities, then this is a good option. In fact काफ़ी वैल्यू फॉर मनी ऑप्शन है, पाँच साल के ऊपर से ये है इंडस्ट्री में, तो काफ़ी एस्टैब्लिश टूल है that you can opt for. और you can use this अगर इसकी फंक्शनैलिटी पसंद नहीं आए तो इसमें यहाँ पे सिक्सटी डे की रिफंड पॉलिसी भी, इनफैक्ट जो भी मैं डील्स बता रहा हूँ सब में यहाँ पे सिक्सटी डे की रिफंड पॉलिसी है, तो you can check it out कौन सा आपको पसंद आ रहा है और कौन सा नहीं।
Now let's move on to our second tool which is Hopper HQ. ये भी इंडस्ट्री में पाँच साल के ऊपर से काफ़ी एस्टैब्लिश टूल है। ये सोशल मीडिया शेड्यूलिंग अगर आपको करनी है for different platforms then this is the tool that you can go for. ये अभी ऐप्स में मिल रहा है जिसपे प्राइसिंग है डॉलर फिफ्टी नाइन की। And coming to the pricing for dollar fifty nine you will get thirty social post जिसको आप लोग शेड्यूल कर सकते हो। ए आई क्रेडिट्स मिल जाते हैं आपको। बट इस प्लान में you can connect just one social sets, मतलब एक फेसबुक एक इंस्टाग्राम, अगर दो फेसबुक अकाउंट हो तो वो इस, इस प्लान में कंसिडर नहीं कर पाओगे। अगर आपके एक से ज़्यादा फेसबुक अकाउंट्स हैं तो आपको लाइसेंस का टीयर टू लेना पड़ेगा इसका। Now coming on to the tool, ये वैसे इसकी ओरिजिनल प्राइसिंग है डॉलर नाइनटीन पर मंथ की, लाइफ टाइम डील पे ये है। Coming on to the tool, ये रहा इसका इंटरफेस, कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस दिखेगा। You can add your accounts here, Instagram, Facebook, Twitter, ये सारे ऑप्शंस हैं यहाँ पर। एंड then जो इसमें एक इंटरेस्टिंग चीज़ लगी है मुझे, let's go here, let's go to the planner, you can click create post. यहाँ पे पोस्ट बना सकते हो, रील्स बना सकते हो, स्टोरीज का भी ऑप्शन है। And you can even bulk create, यहाँ पे बहुत सारी पोस्ट और इमेजेस भी अपलोड कर सकते हो। I click create post, you can select your images from here, let's select the image and उसके बाद you can enter your caption and AI का भी यूज़ कर सकते हो। You can select this, click AI and I can select generate caption, I can help you write captions. उसके बाद ठीक है, फ्रेंडली, इसको थोड़ा और अच्छा किया जा सकता था मेरे हिसाब से एआई इंटरफेस को। सो, इसने यहाँ पर ये मुझे कैप्शन दे दिए हैं, ऑटोमेटिकली इमेज को रीड किया एंड then caption दे दिए हैं, हिंदी में दिए हैं। बेसिकली हिंदी में यहाँ पे शायरियाँ लिख के दे दी है, जहाँ ना पहुँचे रोशनी वहाँ अपनी आवाज़ बने, वाह वाह। तो इस तरीके से यहाँ पे है। And then you can have some other options as well, text को ट्रांसफॉर्म कर सकते हो और change tone of the caption. Based on this caption that I have written, यहाँ पर उसने उसको थोड़ा एक्सपैंड करके दे दिया है। It is good. और अगर आपको और अकाउंट्स ऐड करने हैं जिसमें आप लोग एक साथ पोस्ट कर सकते हो तो you can just click add add and then यहाँ पर अपने सारे अकाउंट्स ऐड कर सकते हो। Then they have a planner which looks good to me. यहाँ पर आपको ये रील का जो आपका इंस्टाग्राम फीड है वो इस तरीके से दिखती है और जो भी आपके शेड्यूल पोस्ट वगैरह रहेंगे वो भी यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से डिस्प्ले हो जाते हैं। Overall it's a good scheduling tool. अगर अभी तक आपके पास कोई शेड्यूलिंग टूल नहीं है, आपने पहले वाली जो lifetime deals थी जिसको मैंने कवर किया था जैसे कि पबलर, विस्ता सोशल, अगर आप लोग वो मिस कर चुके हैं और कोई भी अभी आपके पास टूल नहीं है लाइफ टाइम डील के ऊपर, you are paying a monthly subscription, तो this is the tool that you should go for. Hopper HQ पुराना है, एस्टैब्लिश्ड है, it works flawlessly, you should go for it. On number three we have Pismo. Pismo भी AppSumo के ऊपर डॉलर फोर्टी नाइन पे अवेलेबल है। ये क्या है? ये एक एआई असिस्टेंट है। एआई असिस्टेंट जो कि ना सिर्फ ब्राउज़र बल्कि आपके विंडोज़, मैक, कहीं पर भी किसी भी एप्लीकेशन के ऊपर ये चल सकता है। दैट्स इट्स यूएसपी कि ये ब्राउज़र पे नहीं है, जैसे पहले कि वॉयला करके था। This is just browser based, ये सिर्फ ब्राउज़र पे चलता है। मुझे काफ़ी पसंद है वॉयला, लेकिन अगर मैं इसको यहाँ पे स्लैक पे यूज़ करना चाहूँ या एम एस डॉक्स पे यूज़ करना चाहूँ तो ये नहीं चलेगा, मुझे वापस से गूगल वेब पे आना पड़ेगा। अगर जैसे ही मैं यहाँ पे स्लैक एप्लीकेशन पे जाता हूँ, ये मान लीजिए एक टेक्स्ट है जिसको मुझे यहाँ पे ट्रांसफॉर्म करना है, I select this text, और इसके बाद ये जो ऊपर ऑप्शन दिख रहा है आपको, ये वाला, ये रहा Pismo का ऑप्शन। यहाँ पर आई click open with selected text. इसके शॉर्टकट्स भी हैं। एंड then मैं यहाँ पे कर सकता हूँ कि मुझे इसको ट्रांसलेट करना है, हिंदी में करना है और बाकी ये सारी चीज़ें हैं। एंड इसमें जैसे हम लोग करते हैं सेट फ्रेंडली टोन, मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि मेरा एक प्रोजेक्ट है, मुझे थोड़ा टाइम लगेगा, just wanted to give you a little update, ठीक है ठीक है। तो अगर आप लोग नेटिव इंग्लिश स्पीकर नहीं हो and then you communicate with others in English, तो एक काफ़ी अच्छा टूल हो सकता है आपके लिए। सेटिंग्स में जाते हैं इसकी and then you can see कि यहाँ पर आप लोग अपने भी कमांड्स लिख सकते हो, जैसे फ्रेंडली टोन के लिए ये वाला कमांड है तो you can set your own custom prompts as well, और देन उन प्रॉम्प्ट्स के लिए you can have a shortcut as well कि जैसे ही यहाँ पर कंट्रोल एम दबाऊँ तो ये वाला रिफ्रेज हो जाना चाहिए। तो जैसे मैंने पूरा प्रोसेस बताया उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मैं इसको ऐसे ही सिलेक्ट कर लूँगा पूरे टेक्स्ट को and then I click control M, उसके बाद ये इसने यहाँ पे रिफ्रेश कर दिया है। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा है, इन, इन्होंने इसको इंटीग्रेट जो किया है वो काफ़ी सही तरीके से किया है। डॉलर फोर्टी नाइन में यहाँ पे टू थाउजेंड रिक्वेस्ट पर मंथ मिल जाती है, मतलब मैं दो हज़ार बार यहाँ पे रिक्वेस्ट भेज सकता हूँ। और if I paid one one nine तो अनलिमिटेड रिक्वेस्ट है। कौन सा यहाँ पे एल एल एम यूज़ हो रहा है, कौन सी ए आई यूज़ हो रही है, तो they are using chat G P T mini four mini वाला। So I think Pismo is a tool that you are going to use every day if you are working on your laptop browser, तो आपको Pismo की रिक्वायरमेंट पड़ेगी at some point of time. And considering ये पूरे एप्लीकेशन लेवल पे आपको इसका एक्सेस मिलेगा, ना कि सिर्फ वेब ब्राउजर के अंदर, दैट मेक्स दिस स्पेशल. तो अगर अभी तक आपके पास कोई ऐसा एप्लीकेशन नहीं है, you should go with this one and try it out. अगर ये एल एल एम के ऑप्शंस दे दे फ्यूचर में तो then it would make it absolutely beast of a product कि आप लोग क्लॉड भी यूज़ कर सकते हो, जी पी टी फोर भी यूज़ कर सकते हो, बट अभी नहीं है फिलहाल। On number four we have Spark Receipt. ये एक ऐसा टूल है जो पहले लास्ट ईयर भी आया था and I have purchased it last year. ये देखो नवंबर 28 में मैंने इसको परचेज किया था 2023। अभी मैं इसका वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि वापस से आ चुका है डील के ऊपर and this is a deal that I absolutely love. मैं इसका ऑलमोस्ट काफ़ी रेगुलरली यूज़ करता हूँ टू स्कैन द रिसीट्स। कैसे काम करता है ये, लेट मी शो यू। तो दिस इज़ द ऐप। यहाँ पर आपको सिर्फ स्कैन पे जाना है और जो भी आपके रिसीट्स हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये एक रिसीट है, मैं यहाँ पर इसको स्कैन करता हूँ, कंफर्म एजेस, ठीक है। उसके बाद ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर रिसीट को स्कैन करके इसका ओ सी आर है वो उसको स्कैन कर देगा, उसकी इन्फॉर्मेशन सेव कर देगा, क्या एक्सपेंस है, डेट क्या है, कौन सा मर्चेंट का नाम था, कितना इसका टोटल बना है और कौन सी कैटेगरी में है, वो सब इसने ऑटोमेटिकली यहाँ पे डाल दिया है। और ये रही इमेज, इमेज भी यहाँ पर सेव हो जाएगी। तो जितने भी मेरे एक्सपेंसेस होंगे, जो भी मुझे रिसीट्स मिलेगी, मैं उसकी यहाँ पे स्कैन करके कॉपी रख लूँगा and at the end of the day I will give it to my C A. C A को दे सकते हो या फिर you can keep a track for your own records. Expense tracking के लिए काफ़ी अच्छा सॉफ्टवेयर है। कब तक इन रिसीट्स को संभाल के रखोगे, बेटर है कि इसको फाड़ के फेंक दो and keep this software. On number five we have video to page. ये एक ए आई टूल है। अगर आपको किसी भी वीडियो को टेक्स्ट फॉर्मेट में चाहिए, this is the tool that you can use. इसको आप लोग ब्लॉग पोस्ट बना सकते हो, ट्यूटोरियल्स बना सकते हो, कोर्सेज बना सकते हो, एस ओ पीज बना सकते हो। बेसिकली किसी भी तरह का वीडियो यूट्यूब पे हो, खुद का वीडियो, आपने कोई वीडियो को रिकॉर्ड कर लिया हो ऑन योर क्लास, देन आपको टेक्स्ट फॉर्मेट में चाहिए कि उस क्लास में क्या क्या हुआ, you can use this one. Video to page करके है ये। पहले मैं आपको इसको बता देता हूँ, इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिखेगा। You can just copy and paste the video. For example ये बेस्ट होस्टिंग इन इंडिया का वीडियो है 2023 का, मेरा 2024 का आ चुका है, 5 का बहुत जल्दी आ जाएगा। सब्सक्राइब टू दिस चैनल अगर ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने हैं तो। मैंने वीडियो को क्या किया, कॉपी पेस्ट किया इसका URL, I click generate. Then यहाँ पर आपको डिफरेंट ऑप्शंस मिल जाएंगे कि आपको लॉन्ग फॉर्म ब्लॉग पोस्ट बनानी है, हाउ टू गाइड्स बनानी है, इंटरव्यूज का है ये, पॉडकास्ट वाला कुछ है कि किस तरह का एजुकेशनल कंटेंट इसका क्या है। आप लोग यहाँ पर उसकी कैटेगरी सिलेक्ट करो कि किस तरह का ये वीडियो है और आपको किस तरह का यहाँ पे कंटेंट बनाना है उससे रिलेटेड। तो यहाँ पर अभी मेरा वीडियो प्रोसेस हो चुका है, तो I will select this create long form blog post. So now the AI has done its magic. ये रहा इसका इंट्रो और बाकी अभी भी ये यहाँ पर बना रहा है बीच का content, budget friendly hosting options, Hostinger basic इसने मुझे लिख के दे दिया है। तो ये लॉन्ग फॉर्म के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, बट अगर कुछ शॉर्ट फॉर्म कंटेंट हो और मल्टीलिंगुअल में भी ये काफ़ी अच्छा काम करता है। जैसे कि हिंदी में एक ये वीडियो को लेकर के हमने आर्टिकल जनरेट किया था Hyundai Creta review, और इसने यहाँ पर हिंदी में काफ़ी अच्छे से इसका एक बढ़िया सा आर्टिकल बना के दिया है। I am impress by this article. ये इसने आर्टिकल टू द पॉइंट और काफ़ी अच्छा बनाया है। और ये जो बीच के जो कोट्स है ना, ये वाले, ये सबसे वाहियात है, ये सबसे बेकार है। जो सबसे जितने भी मैंने आर्टिकल्स देखे हैं उसमें एक कोट डाल दिया है, जो वीडियो में एग्जैक्ट सेंटेंस बोला है उसमें से कोई एक एग्जैक्ट सेंटेंस उठा करके डाल देता है उस कोटेशन के नाम पे, जो कि अच्छा नहीं रहता है। बेटर है कि इसको रिमूव कर दो, इसको छोड़ के बाकी आर्टिकल इसका बढ़िया था। And you can even edit this. इस पर एडिट पे क्लिक करोगे तो आप लोग यहाँ पे डाल सकते हो कि क्या इंस्ट्रक्शंस आपको देने हैं, कोटेशंस, आउटलाइन जो जो ये कवर करना है, and then you can click save and regenerate. तो एआई यहाँ पर फिर से आपका कंटेंट रीजनरेट कर देगा। उसके बाद यहाँ पर एक हाउ टू गाइड भी हमने किया था कि एयर एयर प्यूरीफायर को कैसे यूज़ करना है, performing step one, clean the air fryer, packaging हटाओ, ये हटाओ, फिर स्टेप टू, और फिर उसके बाद यहाँ पर इसने बाकी के स्टेप्स को अलग-अलग हेडिंग्स में जोड़ दिया है। तो एकदम फाइनल आर्टिकल ये आपको नहीं देगा, बट इतना आपको लिख के दे देगा कि you can just get started with this. 70% काम कर देगा, 30% you still have to like rearrange, proper headings वगैरह में करना, प्रॉपर इमेजेस करना। मतलब 70% में नहीं, आई विल से 50-60% तक ये आपको काम करके दे देगा अगर आपको वीडियो से आर्टिकल जनरेट करना है तो। प्राइसिंग के बारे में बात करी जाए तो डॉलर सिक्सटी नाइन में you can get 5 hours of transcription per month, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा है। एंड जो इसमें एक और ख़ास बात है कि you can add your own A P I keys for OpenAI and Anthropic. तो you can have OpenAI ChatGPT four, four O, Claude, जिससे आपके आर्टिकल्स ज़्यादा अच्छे यहाँ पर आएंगे। तो इस प्राइस पॉइंट के ऊपर आई थिंक ये काफ़ी अच्छा टूल है, बट ये आपको फाइनल आर्टिकल नहीं देगा, ये आपका 50% काम कर देगा, 50% यहाँ पर आपको मैनुअली करना पड़ेगा।
तो अगर आप लोग इसको प्रोग्रामेटिक एसईओ में लगा करके पूरा ऑटोमेट करने का सोच रहे हो विदाउट एनी ह्यूमन इंटरवेंशन, ये उसके लिए रेडी नहीं है, बट आपको बेसिक काम ये करके दे सकता है। सो ये थे मेरे पांच फेवरेट AppSumo deals जो भी एट प्रेजेंट चल रही है। Do let me know कि आपको यहाँ पे कौन सा पसंद आया है। और अभी हैलोवीन सीजन आ रहा है and we are having Black Friday, बहुत सारे यहाँ पे डील्स आने वाली है। I will try to cover जिसमें आपको मैक्सिमम यहाँ पे बेनिफिट हो सकता है। अगर कोई अच्छी डील्स मुझे जो भी मिल रही है मैं उन सबके यहाँ पे वीडियोस बनाता रहूँगा। मेक श्योर यू सब्सक्राइब, और अगर कुछ आप लोग चाहते हो जो मैं चेकआउट करूँ, do let me know in the comment section below. That's it for this one. Thank you so much for watching. I will see you guys in the next one. Good bye.